हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के लिए नया टॉपिक लेके आया हूँ और वो टॉपिक अटमोस्ट इंपॉर्टेंट है मैथमेटिक्स में और उसको हम लोग फंक्शन के नाम से जानते हैं। तो आज का ये वीडियो पूरी तरह से डेडिकेटेड रहेगा सिर्फ फंक्शन को समझाने में। इसमें कोई सवाल सॉल्व मैं नहीं करूँगा, सिर्फ और सिर्फ आपको समझाऊँगा कि फंक्शन क्या होता है यूजिंग डिफरेंट एग्जाम्पल्स। उससे पहले आ, मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि मैंने कोशिश की है कि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुँचे, सो that कि उनको अगर वो कहीं और पढ़ रहे हैं और उसका मैं सब्सटीट्यूशन दे सकूँ आप लोगों को, तो ये बहुत अच्छा रहेगा इन सो मेनी वेज। मेरी आप लोगों से ये दरख्वास्त है कि आप लोग इस वीडियो को एटलीस्ट उन बच्चों तक ज़रूर पहुँचने दें जो फाइनेंशियली इकोनॉमिकली वीकर हैं और वो फॉर सम रीज़न ट्यूशन या बाहर में जो एक आम है आज के डेट में ट्यूशन पढ़ना, वो को ज़रूरत नहीं रहे इसकी, क्योंकि इसके लिए मैं कोई सब्सक्रिप्शन का कोई चार्जेस नहीं लेता या कुछ भी नहीं है ऐसा। पूरी कोशिश है मेरी कि उन बच्चों तक ये ज़रूर पहुँचे ताकि वो उसको देख के जैसा वो कहीं और ट्यूशन में पढ़ सकते हैं उससे बढ़िया ही पढ़ेंगे। ये मेरी पूरी कोशिश है, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और मैं आप लोगों से ये दरख्वास्त करना चाहूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में इसको फैलाएं और सब्सक्राइब करें सो that कि और भी लोगों तक पहुँचे और मैं और अच्छे से अच्छे कंटेंट इसमें डाल सकूँ। चलिए, यही कहने के साथ अभी मैं फंक्शन स्टार्ट करता हूँ। तो हमारा टॉपिक है आज का सबसे पहला टॉपिक, दैट इज़ फंक्शन. तो फंक्शन को कैसे हम समझेंगे, सबसे पहले मैं ये आप लोगों को बताता हूँ, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे टॉपिक को। तो फंक्शन को समझने के लिए मैं एक एग्जांपल लेता हूँ और ये बताने की कोशिश करता हूँ कि ये कितनी अहमियत रखता है और क्या इम्पोर्टेंस है इसका। इसका इम्पोर्टेंस समझाने के लिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। अक्सर आ, क्या होता है कि जब कभी आप खेलते हैं या कभी अनफॉर्चुनेटली कभी गाड़ी वाड़ी से अगर आप गिर जाते हैं तो अक्सर आपके ये जो नेक है यहाँ पे स्ट्रेस आता है या फिर झटका लग जाता है आसान भाषा में। मेडिकल टर्मिनोलॉजी में क्या कहते हैं मैं नहीं जानता और मैं उसको जानने में भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ फ़िलहाल। तो आप देखेंगे बहुत बार हमारे हाथों में ना यहाँ पे सूज जाता है, दर्द होता है काफ़ी, ये अपर वाले पोर्शन, आगे वाले पोर्शन में बहुत दर्द होता है। आप मूव लगाएंगे, आयोडेक्स लगाएंगे, बांध देंगे, रात भर रखेंगे, फिर दूसरे दिन ठीक हो जाएगा। फिर से तीसरे दिन ये प्रॉब्लम आएगी या चार दिन बाद दोबारा आएगी, पेन किलर खाएंगे और ऐसा चलता रहता है, सालों भर चलता रहता है।
At the end of the day आप uh, किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाते हैं और वो आपको देखने के बाद आपसे कुछ सवाल पूछते हैं और उस सवाल में एक सवाल ये रहता है कि क्या कभी आप किसी चीज़ से गिरे थे और आपको याद नहीं आता है और बहुत देर के बाद याद आता है, हाँ मैं बाइक एक बार चला रहा था या साइकिल चला रहा था उससे गिर गया था, तो चोट लगी थी, तो आपने बोला नहीं कुछ नहीं लगी थी, बस हल्का सा झटका आया था। तो उन्होंने बोला आप एक्सरे कराइए गर्दन का। आपको थोड़ी सी घर जब आप पहुँचे बड़ी हैरानी हुई कि यार ये डॉक्टर क्या है। बहुत बार तो हम ये भी बोल देते हैं यार डॉक्टर क्या है, ये हाथ में दर्द है और ये एक्सरे मेरा गर्दन का कर रहा है। तो जब गर्दन का एक्सरे हुआ तो उसमें उसको कुछ एबनॉर्मलिटी दिखी और उस एबनॉर्मलिटी की बेसिस पे उसने आपको एक फिजियोथेरेपी के लिए बोला जो कि उस एबनॉर्मलिटी को दूर करेगा। और वो था कि गर्दन में वो एक स्ट्रेस देते हैं, यहाँ पे कुछ ऐसे करके फंसा देते हैं और गर इसको होल्ड करके रखते हैं और वो धीरे धीरे एकदम मिलीमीटर बाय मिलीमीटर, शायद उतना भी ज़्यादा होगा या कोई और प्रोसेस होगा जो मेडिसिन वाले हैं अगर वो सुन रहे हो तो मेरी बातों को आ, सिर्फ और सिर्फ आ, उस तरीके से समझें कि समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से है ये। तो इसको वो खींचते हैं और इससे आपका गर्दन का जो नस है जो शायद कहीं फंस गया है या कुछ हो गया है उसमें, वो स्ट्रेस उसके ऊपर पड़ता है और वो दोबारा ब्लड का फ्लो ठीक होता है और आपका हाथ कुछ दिनों में ठीक हो जाता है। ये होता है। ये जो मैंने आपको बताया है ये मैं निजी एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, ये मैंने ऐसा देखा है। तो ये स्टोरी बताने का क्या मकसद है, कहाँ मैथमेटिक्स और कहाँ मैं आपको मेडिसिन पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ या मेडिसिन के बारे में बता रहा हूँ। दरअसल मैं दोनों को रिलेट कर रहा हूँ। मैं आपको बता रहा हूँ कि देखिए एक चीज़ों की जानकारी कितनी अहमियत होती है। हमें जानकारी नहीं थी तो हम आयोडेक्स और मूव लगा के उसको बांध के पट्टी लगा के सो रहे थे। हमें लग रहा था हाथ का दर्द मतलब हाथ में ही है, कहीं और तो हो ही नहीं सकता, पैर की वजह से हाथ में दर्द नहीं हो सकता। लेकिन जो डॉक्टर है, जो जिसने इस बारे में पढ़ा है, जिसको हम लोग कहते हैं एनाटॉमी, एनाटॉमी मतलब शरीर की संरचना, तो उसको पता है कि अगर हाथ में यहाँ पे दर्द है और ये बहुत दिनों से है तो कहाँ कहाँ किसकी वजह से हो सकता है। तो उनको पता है कि एक नस इधर से आती है और वो इधर की तरफ जाती है, उसकी वजह से मेनली ये होता है। तो क्योंकि उसको उस नस की फंक्शनैलिटी पता थी कि उस नस की वजह से यहाँ खून पहुँचता है और वो खून के ब्लॉकेज की वजह से ये आपको दर्द हो रहा है या सूजन हो रहा है, तो उन्होंने क्योंकि उसको उनकी फंक्शनैलिटी पता थी, उसका काम पता था। फंक्शन का मतलब क्या होता है? काम, किसी चीज़ का काम। तो उनको उस नस का काम पता था तो उन्होंने उस बीमारी को पकड़ लिया। और अगर नस उनका उनको उस चीज़ का काम नहीं पता होता या अगर वो अच्छे डॉक्टर नहीं होते।
Excuse me for that word, अगर वो बहुत अच्छे डॉक्टर नहीं होते और उनको उस फंक्शनैलिटी का नहीं पता होता, या हम जैसे डॉक्टर होते जिनको कुछ पता ही नहीं है इस बारे में, तो हम जीवन भर उसमें हाथ में पट्टी बांधते रह जाते और यही सोचते कि यार कोई प्रॉब्लम होगी, कोई प्रॉब्लम होगी, कोई प्रॉब्लम होगी, और कभी सॉल्व ही नहीं होता है। तो दरअसल में फंक्शन वही है। अगर आपको फंक्शन पता है किसी चीज़ का तो आसान हो जाता है उस चीज़ के बारे में या उससे जुड़ी हुई चीज़ों के बारे में जानकारी इकट्ठा करना और उसको सॉल्व कर पाना, उससे जुड़ी हुई प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाना। अगर आपको फंक्शन नहीं पता होगा तो आप उससे जुड़ी हुई चीज़ों को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। कहने का मतलब जिस तरह से आपको एनाटॉमी नहीं पता है तो आप एक डॉक्टर नहीं हो सकते, उसी तरह से फंक्शन अगर आपको नहीं पता है तो आप अच्छा मैथमेटिक्स तो नहीं सॉल्व कर सकते। आप प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड कुछ हद तक कर सकते हैं, वो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अच्छे मैथमेटिक्स को आप सॉल्व नहीं कर, समझ नहीं पाएंगे। तो मैथमेटिक्स समझने के लिए फंक्शन को समझना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए मैंने कहा ये अटमोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है मैथ्स का। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इसको। तो इसको समझाने के लिए मैं डायरेक्टली कोई थ्योरम और कोई प्रूफ पे नहीं जाऊंगा। इसको समझाने के लिए मैं आपको कुछ एग्जाम्पल दूंगा सबसे पहले। और वो एग्जाम्पल है कि मैं क्या करता हूँ, कुछ घर बना लेता हूँ। घर मतलब सेट है, और ये सेट है बहुत सारे फ्रूट्स का है, ठीक है, फ्रूट्स का है। वर्ल्ड में जितने तरह के फ्रूट्स हो सकते हैं उसका ये सेट है। फ्रूट्स सेट ए है, इसमें फ्रूट्स है, और जब मैं फ्रूट्स कह रहा हूँ तो वर्ल्ड में जितने तरह के फ्रूट्स हैं उसका ये सेट है। सेट बी है, और इसमें जितने तरह के यहाँ पे आ, इंडिया में फ्रूट्स हो सकते हैं वो है, ठीक है। आ, ये अच्छे फ्रूट हम हटा देते हैं, इस वाले में हम रखते हैं कि जितने भी तरह के दुनिया में न्यूज़पेपर आते हैं सारे न्यूज़पेपर का ये सेट है। मतलब वर्ल्ड में जितने भी न्यूज़पेपर हो सकते हैं, अब इसमें ये मत कहिएगा कि वहाँ वाला है कि नहीं है, सब जो भी है मुझे भी नहीं पता कौन कौन सा आता है कौन कौन सा नहीं आता, मेरे ख्याल से लाखों तरह की होंगी। तो सारे न्यूज़पेपर के ये, ये इस रूम में सब तरह के न्यूज़पेपर मिलेंगे आपको। एक तीसरा सेट हम ले लेते हैं कि इसमें वर्ल्ड के जितने भी वेजिटेबल्स हैं, वेजिटेबल्स सारे रॉ वेजिटेबल्स आपको मिलेंगे, सारे के सारे वेजिटेबल्स, वेजिटेबल्स। ये इस, इस रूम का नाम सी दे देते हैं। और एक दूसरा रूम है हमारा डी। रूम का मतलब सेट, सेट से है, उम्मीद लगाते हैं ये जानते हैं आप। इसमें वर्ल्ड के जितने तरह के फ्रूट के आ, क्या बोलते हैं उसको, जूस हो सकते हैं, वो रखे हुए हैं मैंने। फ्रूट जूस है ये, फ्रूट का जूस का पैकेट है, है ना, जूस का पैकेट है ये। वर्ल्ड में जितने तरह के फ्रूट्स होते हैं ना, सबका जूस बना करके उसका पैकेजिंग यहाँ करके रखा हुआ है। जिसका नहीं भी हो सकता है, मान लीजिए इस फ्रूट का नहीं हो सकता, आप मान लीजिए उसका भी है यहाँ पे, बस ऐसे समझ लीजिए सबका है यहाँ पे। ओके, इसका नाम हम दे देते हैं डी। और मैं एक मशीन आ, क्या कहते हैं उसको आ, बनाता हूँ यहाँ पे। एक मशीन है मेरे पास, और वो मशीन क्या करती है, क्या करती है वो बता देता हूँ पहले। ये उसका आउटपुट है और मशीन का एक इनपुट है, इनपुट, ठीक है। ये मशीन है और इन, इस मशीन का नाम एफ है। जैसे आपका पंखा एक मशीन है तो उसका नाम पंखा है, फैन है, है ना। टीवी एक मशीन ही है, या मिक्सर एक मशीन है, उसका नाम मिक्सर है। तो उसी तरह से ये एक मशीन है। ओके, तो इस मशीन का नाम एफ है। अब हमें आप, आपको मुझे बताना है कि अगर मैं कहूँ इस मशीन के बारे में आपको पता नहीं है कि मशीन क्या करती है, और मैं कहूँ कि आपको दो सेट को जोड़ना है इस मशीन के काम के थ्रू, जो काम करता है उसको ध्यान में रख के दो सेट को जोड़ना है, तो आप जोड़ पाएंगे यहाँ पे दो सेट को? इस मशीन, ये मशीन क्या काम करता है उसको जानते हुए, लेकिन आपको तो मैंने मशीन का काम बताया ही नहीं कि क्या काम करता है। तो अगर नहीं करता है तो आप कोई भी दो सेट को आपस में कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। यहाँ कोई भी दो सेट को आपस में कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। ए को अगर मैं बी से कनेक्ट करना चाहूँ इस मशीन के थ्रू, मशीन को ध्यान में रखते हुए कि जो काम करता है, तो फ्रूट मशीन क्या करेगा ताकि फ्रूट का न्यूज़पेपर बना दे या न्यूज़पेपर का पेपर का फ्रूट बना दे, पता नहीं मुझे, हो सकता है कोई ऐसी मशीन हो भी तो मुझे नहीं पता। न्यूज़पेपर को इस मशीन के थ्रू अगर हम क्रॉस कराएंगे तो क्या वेजिटेबल बन जाएगा, या वेजिटेबल को क्रॉस कराएंगे तो क्या न्यूज़पेपर बनेगा, आ, पता नहीं मुझे, आ, तभी होगा शायद। फ्रूट को जूस का पैकेट, तो मुझे क्योंकि मशीन का काम ही नहीं पता है तो हम इनको आपस में कनेक्ट नहीं कर सकते। That's simple. अब हम इसको आ, मशीन का एक काम दे देते हैं। मशीन का काम है कि एफ जो है वो दरअसल में जूसर है, मतलब ये कुछ भी रखेंगे उसका हमें जू, जूस निकाल करके बाहर दे देगा। ये मशीन का काम है। अब आप तुरंत कनेक्ट कर पाएंगे, अब आप तुरंत कनेक्ट कर पाएंगे। कनेक्ट ये करेंगे कि ये जो फ्रूट है इसको इस मशीन के थ्रू और इस वाले सेट से हम कनेक्ट कर सकते हैं। सेट ए और डी को कनेक्ट कर सकते हैं इस मशीन के थ्रू। तो इसी को लिखेंगे ए टू डी कनेक्ट हो गया, और यहाँ पे एफ, इस मशीन के थ्रू हमने ए और डी को कनेक्ट कर दिया, ठीक है। इसी को आप कहेंगे connecting A to D with the help of F, connecting A to D with the help of F. ये जो बातें बता रहा हूँ ये सब बिल्कुल इनफॉर्मल बात है, इसमें फंक्शन का कोई लेना देना नहीं है अभी तक, मैंने कुछ भी नहीं बोला, तो बहुत इनफॉर्मल है। धीरे धीरे हम फॉर्मल होंगे।
इसी से जज मत कर लीजिएगा कि अरे वो बुक में तो कुछ और लिखा हुआ था। अभी हम सब धीरे धीरे पहुँचेंगे, आप पहले अच्छे से सुनिए। इसी को हम कहते हैं connecting A to D with the help of F. Connecting है इसलिए मैंने एरो लगा लिया। रिमेंबर डी टू ए नहीं कहा मैंने यहाँ पे, ठीक है, ए टू डी कहा है। मतलब अगर ये जूसर है तो जूसर में जूस डाल के आप फ्रूट तो नहीं बना लेंगे ना, इसलिए ए टू डी कहा है मैंने, नॉट डी टू ए, ठीक है, इंपॉर्टेंट है यहाँ। ओके, अब ये मशीन कैसे काम करेगा जरा इसको हम लोग देखते हैं। मशीन काम करेगा कि इस, इसका जो इनपुट है, इनपुट ये फ्रूट, जितने तरह के फ्रूट है सबको वो इनपुट में ले सकता है, ले सकता है ना। तो ये जो भी हम डालेंगे, मशीन जब, मशीन के अंदर जब जाएगा तो एफ जो है उसके ऊपर अपना काम करेगा। मतलब मशीन का एफ, एफ मतलब एफ तो मशीन का ही नाम है ना, तो एफ मतलब मशीन का जो काम है। अब काम को इंग्लिश में फंक्शन बोलते हैं। तो मशीन का जो फंक्शन है, फंक्शन क्या है कि कुछ भी डालेगा उसको पूरा करेगा और उसको करने के बाद उसमें से जूस एक्सट्रैक्ट करेगा और पल्प को कहीं फेंक देगा, या हो सकता है कि पल्प को भी जूस के फॉर्म में बहुत ही पतला या बारीक, जैसे ऑरेंज का जूस होता है तो उसमें पल्प होता है। अगर आप यूएस वगैरह जाएंगे तो देखेंगे ऑरेंज का जूस का एक अलग से केन आता है जो कि उसमें लिखा रहता है कि लाइक लॉट ऑफ पल्प, बहुत माइल्ड पल्प होता है तो वो भी लिखा रहता है कि लेस पल्प, नो पल्प लिखा रहता है। तो ऐसे मेरे ख्याल से और भी जूसेस का हम मान लेते हैं कि पल्प का भी इस्तेमाल हो रहा होगा, लेकिन ये मेरा कंसर्न नहीं है फिलहाल पल्प है या नहीं है उसको। तो जब मशीन के अंदर जब फ्रूट जाएगा तो फ्रूट के ऊपर वो गुड़ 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 घूमेगा, तो एफ जो है आप समझ लीजिए, एफ को मतलब वो मशीन की तरह ही ट्रीट करिए, वो जो घूम रहा है उसके ऊपर काम करेगा, वो पूरा फ्रूट जो है ऐसा ऐसा करके घूमेगा और घूम करके फिर वापस वो उसमें से जूस जो है एक्सट्रैक्ट करके आपको आउटपुट से दे देगा। तो मैंने क्या किया, बहुत सारा सेब काटा और सेब को इसके अंदर डाल दिया और करके मशीन पूरा काम किया और बाहर में सेब का जूस आपको पकड़ा दिया। उसी तरह से एप्पल डाला, ऑरेंज डाला, बनाना का जूस तो नहीं निकलता लेकिन मान लेते हैं उसका भी जूस निकला। मैंने पहले ही आपको बोल दिया कि मान लेते हैं जो भी फ्रूट्स का जूस निकल सकता है वो सारे आप डाल रहे हैं, बनाना को भी डालते हैं उसका भी मान लेते हैं जूस या जो भी मिक्स करके वो दे देता है, लिक्विड फॉर्म में दे देता है ओवरऑल या सेमी सॉलिड फॉर्म में, दैट विल वर्क. तो ऐसा कर देता है। अब ये जो एफ है ये, ये क्या है, ये एक डिफाइंड काम करता है। डिफाइंड काम करता है कि नहीं करता, आप सोच के देखिए। यहाँ डिफाइंड शब्द का क्या मतलब हुआ कि पहले से तय हुआ काम है वही ये करता है। मतलब ये है कि अगर गलती से इसमें अगर हम उंगली वगैरह भी डाल देंगे ना, गलती से, गलती से अगर डल जाएगा तो उसको भी काट कूट कर कर करके उसमें से भी खून वून बाहर निकाल के दे देगा, वो अनार का जूस टाइप का बना <laughs> बना देगा, सॉरी एनीवे। तो इफेक्टिवली इसमें जो भी आप डालेंगे, जो भी फ्रूट आप डालेंगे वो सब फ्रूट का वो जूस बना करके आपको दे देगा।
ओके, तो एफ जो यहाँ पे लेटर जो मैंने एफ लिखा है उसका एक डिफाइंड वर्क है। डिफाइंड वर्क मतलब वो पहले से तय किया हुआ है कि आप कुछ भी डालेंगे उसका जूस बना देगा। लेकिन जब ये शब्द हम कुछ इस्तेमाल करते हैं तो क्या लिटरली यहाँ पे कुछ का मतलब कुछ है? नहीं, कुछ का मतलब है कोई भी फ्रूट से है। अगर कल को अगर आप इसमें मान लेते हैं कि फ्रूट की जगह आप न्यूज़पेपर डाल दीजिए और सोचिए कि उसका न्यूज़ उसका वो जूस बना के बाहर निकाल देगा, तो आप खुद ही समझ सकते हैं कि कितनी अक्लमंदी वाली बात है। अगर मान लेते हैं कि उसमें अगर मैं कल को पत्थर डाल दूँ और बोलूँ कि ये मशीन जो है वो चल रहा है और आ, कुछ दे ही नहीं रहा, आउटपुट नहीं दे रहा, और मैं दुकानदार के पास चला जाऊँ कि यार ये ना मैंने पत्थर डाला इसमें से जूस नहीं दे रहा, तो आप कल्पना कर लीजिए कि आपके साथ क्या होगा। दुकानदार आपके बारे में एटलीस्ट क्या राय बना लेगा ये तो आप मान ही सकते हैं। दुकानदार समझ जाएगा कि या तो मैंने किसी पागल को बेच दिया है या तो ये मुझे पागल बनाने के लिए आया है। लेकिन ये तो जानता है कि खैर आपको पागल बनाने क्योंकि आप सच सच बता रहे हैं कि पत्थर डाला है, तो समझ जाएगा बहुत बड़ा मूर्ख आदमी है। कहने का मतलब ये है कि आप जब इसमें कुछ इंसर्ट करेंगे, कुछ डालेंगे, इनपुट जो डालेंगे वो कुछ तय किया हुआ चीज़ है ना, कुछ भी अनाप शनाप आप इनपुट में नहीं डाल देंगे, कुछ एक तय किया गया होगा वही आप डालेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो एफ है, एफ जो लेटर है वो क्या दिखा रहा है? फंक्शन को दिखा रहा है ना, फंक्शन को दिखा रहा है। इनपुट जो है, इनपुट जिसको आईपी से मैंने रिप्रेजेंट किया है, इनपुट है कि जो भी पॉसिबल वैल्यूज हम डाल सकते हैं या पॉसिबल चीज़ें जो हैं जो हम डाल सकते हैं, पॉसिबल चीज़ें मतलब जो डाला जा सकता है, है ना। आप अनाप शनाप चीज़ नहीं डाल सकते, जो डाला जा सकता है। इस बात को ध्यान में रखिएगा, मेरे एक एक बात को ध्यान में रखिएगा आप। ये सब इस्तेमाल मैं करूँगा जब ऑफिशियली हम फंक्शन के तरफ बढ़ रहे होंगे तो। All possible input, all possible things लिख लेता हूँ कि यहाँ पे फ्रूट्स के बारे में बात हो रही है, all possible which will be inserted. अगर आप वो डालेंगे तो आपके पास आउटपुट हमेशा आएगा, ये बात तो आप मानेंगे। चलिए अब मैं फंक्शन के, ये एकदम बेसिक सा एक फंक्शन मतलब जो काम एक मशीन करेगा उसका मैंने आपको एग्जाम एग्जाम्पल दिया। ओके, अब मैं आपसे कुछ सवाल पूछ लेता हूँ, उसका जवाब भी दे देता हूँ। जैसे पंखे का ना एक फंक्शन है और वो है कि वो घूमता है और घूम के आपको हवा देता है, वो डिफाइंड है, ठीक है, दैट्स अ डिफाइंड फंक्शन, मतलब पहले से तय किया हुआ है कि आप प्रेस करेंगे स्विच और वो अपना काम स्टार्ट कर देगा। क्या आप कभी ऐसा एक्सपेक्ट करते हैं कि प्रेस करें और आप एक्सपेक्ट करें कि अरे पंखे से लाइट नहीं जल, पंखे में नीचे लाइट हो सकती है वो अलग चीज़ है, लेकिन पंखे से लाइट नहीं जल रही है ऐसा तो नहीं होगा। चलिए मान लेते हैं कि आप लाइट वाले पंखे को देख करके आप सोच रहे होंगे, चलिए मैं उल्टा कर लेता हूँ, आप टीवी चलाइए और आप एक्सपेक्ट कीजिए कि यार पंखा हवा देने लग जाए, क्या ऐसा होता है? नहीं होता ना। ऐसा होता है? नहीं होता। और अगर ऐसा होगा तब क्या करेंगे आप?
ऐसा होगा, तब आप ज़रूर टीवी के कस्टमर केयर को फ़ोन करेंगे, जो भी जिस कंपनी का है उसको बताएँगे कि यार टीवी तो चल नहीं रहा, पंखा हवा दे रहा है ये। ऐसे केस में आप समझते हैं क्या होगा, ज़रूर आएगा, देखेगा कि क्या गड़बड़ी है, कुछ तो गड़बड़ी है, वो ले जाएगा, दूसरा आपको चेंज करके देगा। तो ओवरऑल इसका मतलब है कि टीवी में कुछ खराबी है, ये आप मान लेंगे। उल्टा कर देते हैं कि अगर मान लीजिए एसी मशीन आपने ख़रीदा और जैसे ही आपने ऑन किया एसी को, तो बजाय एसी हवा देने के, ठंडा करने के या गर्म करने के, आपने उसमें गाना चलने लगे और ठंडा गर्म का कोई बात ही नहीं हो रहा है, तो आप क्या करेंगे? फिर आप वही काम करेंगे, एसी वाले को फ़ोन करेंगे और फ़ोन करने के बाद सेम वही गड़बड़ है। एग्जैक्टली यही चीज़ यहाँ पे भी होगा, एग्जैक्टली Maths में भी यही चीज़ होता है, ही नहीं। अब देखिए ज़रा, अब हम धीरे धीरे फॉर्मल की तरफ जा रहे हैं। तो अगर मान लेते हैं ये जो मेरा पॉसिबल थिंग्स जो इनपुट में है, इसी को हम domain कहते हैं, जो हम रख सकते हैं, जो हम रख सकते हैं, याद रखिएगा, जो हम रख सकते हैं, तो जो हम रख सकते हैं उसी को हम domain कहते हैं, possible, that is called domain. और जो आउटपुट आएगा that will be range, that will be range. And very important, अक्सर ये आप सुनेंगे, अक्सर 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 सुनेंगे कि लोग समझते हैं या कहते हैं कि फंक्शन में एक आप जो डालेंगे और वो निकलेगा, जो निकलेगा वो दूसरे सेट में हम रख देंगे। ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता फंक्शन में। फंक्शन में दो सेट होता है, जो निकलेगा वो दूसरे सेट में दिखेगा। This is very important. जो निकलेगा उसको दूसरे सेट में हम रखेंगे, ऐसा नहीं है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना। ये सबसे बड़ी गलती फंक्शन में लोग यही करते हैं। मैंने ऐसे बहुत सारे वीडियोस देखे हैं जिसमें अनफॉर्चुनेटली ये चीज़ थी। आ, ये बात तो बोलनी नहीं चाहिए मुझे, लेकिन एनीवे that's not important. मैं सिर्फ आपको आगाह कर देता हूँ कि ऐसा नहीं होता है फंक्शन में। फंक्शन में होता है कि एक हमने कुछ डाला और जो निकलेगा वो आपको दूसरे सेट में दिखेगा, पहले से तय किया हुआ कोई सेट है उसके अंदर दिखेगा वो। जैसे यहाँ पे पहले से तय किया हुआ एक रूम है फ्रूट जूस का, उसके अंदर जो भी आप फ्रूट डालेंगे उस फ्रूट जूस वाला जो रूम है, मैंने कहा था वर्ल्ड के जितने तरह के फ्रूट जूस हो सकते हैं सब है यहाँ पे। तो जो जूस बनेगा वो तो उसी किसी ना किसी कैटेगरी में होगा, हम ये मान के चलते हैं कि सब तरह के जूस है वहाँ पे, तो उसमें दिखेगा वो। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप दुनिया के सब तरह के फ्रूट फ्रूट डाल के आप जूस निकाल ही रहे हैं, या वो रूम जो डी रूम है मेरा, डी वाला जो सेट है वो खाली है और आप जो जूस निकल रहा है उसको उठा के वहां रखे जा रहे हैं, ऐसा नहीं है ये। This is highly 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 important. सबसे ज़्यादा फंक्शन में गलती यही होती है। लोग ये सोचते हैं कि जो हम निकलेगा वो हमारा रेंज हो गया, तो फिर कोडोमेन क्या होगा? फिर वो कोडोमेन को Maths के हिसाब से रट लेते हैं कि भाई सेट ये हो गया, रेंज ये होगा, लेकिन दोनों के बीच में कनेक्शन कैसे है उसके बारे में जब वो पढ़ रहे होते हैं तब कुछ और पढ़ रहे होते हैं, और जब आ, आता है टॉपिक मैथमेटिक्स में तो रट लेते हैं कि कोडोमेन मतलब दूसरा वाला सेट और जो आ रहा है वो रेंज है। ऐसा नहीं होता है।
हमेशा याद रखिएगा कि जो फ़ंक्शन है, जो मशीन है, उसका काम है कि जो इन जो इनपुट लेगा और जो आउटपुट लेगा, दोनों सेट पहले से तय है, पहले से तय है। और जो आउटपुट आएगा वो दूसरे सेट में चेक करेगा कि ये है कि नहीं है, वो चेक करेगा। या आप कह लीजिए कि पहले से जो ऑलरेडी रखा हुआ जो बहुत सारा एलिमेंट है वो देख रहा है कि हाँ ये मेरा जो रेंज आएगा वो गारंटी है कि इसी सेट में से कोई ना कोई आएगा, ये तो तय है, ये तो ठीक है स्टेटमेंट। लेकिन ये कहना कि जो रेंज वाला हम मतलब को कोडोमेन की बात ही ना करें पढ़ाते समय और सिर्फ ये बोलें कि ये वाली वैल्यू हम उसमें डालते रहेंगे, इंसर्ट करते रहेंगे, ये सही नहीं है, ये गलत है। सही नहीं है वो तो अलग चीज़ है, ये गलत है तरीका। तो इसीलिए ये जानना बहुत ज़रूरी है सेट में कि आप domain किसको कह रहे हैं और को domain किसको कह रहे हैं, और उम्मीद लगाता हूँ रेंज किसको कह रहे हैं ये भी आप समझ गए होंगे, लेकिन अभी मैं समझाऊंगा, अभी और समझाऊंगा। तो ये जो पॉसिबल इनपुट है इसी को हम लोग domain कहते हैं, ध्यान रखिएगा। ये जो पॉसिबल इनपुट है इसी को हम लोग domain कहते हैं। This is what we call it as domain, इसी को हम लोग domain कहेंगे। ठीक, जो ये निकलता है this is range. और ये देखा किस में जाएगा, कौन से सेट में देखा जाएगा? ये देखा जाएगा फ्रूट जूस वाले सेट में। तो फ्रूट जूस वाला जो पूरा का पूरा सेट है इसको हम लोग कोडोमेन कहेंगे। ये domain, कोडोमेन और रेंज का पूरा मैंने आपको मैप खींच के दे दिया। अब मैं इसको और आपको समझाता हूँ। मान लेते हैं कि फिर से वही फ्रूट जूस वाला ही हम बात करते हैं, अलग से अभी बाद में बात कर लेंगे। इसमें मान लेते हैं एप्पल है, ऑरेंज है, पाइनएप्पल है, और और किसका जूस बनाते हैं हम लोग, रूबी फ्रूट है या ग्रेप फ्रूट आप कह लीजिए। चलिए ग्रेप फ्रूट का बनता है, ग्रेप फ्रूट, ग्रेप्स का भी बनता है ऑफ कोर्स, एंड सो ऑन। ये हम पांच ले लेते हैं। और इसमें जो जूस है वो एप्पल जूस है, है ना, ऑरेंज जूस है, पाइनएप्पल जूस है, आ, और किस किस चीज़ का होगा, रूबी फ्रूट जूस होगा, रूबी फ्रूट जूस है, ग्रेप फ्रूट जूस है, और मैंगो जूस है। चलिए मान लेते हैं, वैसे तो मैंगो का जूस मैंने देखा नहीं है। आ, और ले लेते हैं ग्रेप्स का जूस है, जूस है, और भी कुछ होगा। मान लेते हैं फ्रूट एक्स है उसका जूस है, फ्रूट वाई है उसका भी जूस है, फ्रूट एम है उसका भी जूस है, फ्रूट एल है उसका भी जूस है, और बहुत सारे तरह के जूसेस हैं इसमें।
तो मशीन का काम है यहाँ पे, अब एरो लगाएँगे यहाँ पे, एरो ऐसे। मशीन का काम है, या फिर एरो मत भी लगाइए, आप सिंपली कनेक्ट कर दीजिए, इससे पता लगेगा दोनों आपस में कनेक्ट हो रहे हैं। मशीन का काम है कि आप जो भी रखेंगे उसमें, मशीन का काम ही यही है कि वो जूस बना के देगा, तो बेसिकली वो जूसर है, तो वेरी सिंपल, बेसिकली वो जूसर है। तो जूसर है तो मशीन का काम है कि आप जो भी इसमें डालेंगे, रिमेंबर अगेन जो ये शब्द मैं बोल रहा हूँ जो भी बहुत खतरनाक है, ये जो का मतलब कुछ भी नहीं है, ईंटा पत्थर नहीं है। कल को आप आलू डाल के कहिए जूस निकल जाए तो वो नहीं होगा, ठीक है। मशीन का काम है जो भी फ्रूट आप डालेंगे, ये हमने तय कर लिया है कि जो भी फ्रूट होगा सबका जूस वो निकाल देगा, ठीक है। हम मान लेते हैं, जस्ट हम प्रिसाइज नहीं होते हैं, नहीं तो फिर हमें बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस लगाने पड़ेंगे, तो आपको समझने में दिक्कत होगी। तो मैंने सिर्फ फ्रूट की कैटेगरी ली है, आ, मैंने वेजिटेबल्स की कैटेगरी नहीं ली है, ठीक है। तो फ्रूट का मतलब हम फ्रूट ही मानेंगे जिसका निकल सकता है। मान लिया टमाटर का निकल सकता है, आप टमाटर को भी फ्रूट ही में ही कंसिडर कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर हम यहाँ पे डालेंगे तो जो भी का मतलब ये है जो पॉसिबल है, this is very important. अब गोभी डाल के आप गोभी का जूस की एक्सपेक्टेशन मत रखिए, जो पॉसिबल है, जो भी पॉसिबल है, जब उस पर हम मान लेते हैं वो एक्स है, एक्स जब इस एफ के थ्रू जब जाएगा तो एफ क्या करेगा, उस एक्स पे अपना काम करेगा, गुड़ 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 एफ अपना काम करेगा उस पर। तो बाहर जब वो निकलेगा ना तो एफ अपना काम उसके ऊपर कर चुका होगा और करके निकलेगा F of X, F of X, है ना। ये कहेंगे जो मशीन है ऑन एक्स भी आप कह सकते हैं, फंक्शन ऑन एक्स मतलब वो जो एक्स आपने डाला है उसके ऊपर मशीन ने अपना काम किया है, या फंक्शन ऑफ एक्स कहेंगे, ठीक है। ये अब मैथमेटिकल होता जा रहा है धीरे धीरे। तो ये हमारा पास इनपुट है और ये आउटपुट है। अब ये आउटपुट को हम कहाँ देखेंगे? इस आउटपुट, ये जो एक तो ये होता है कि ये आउटपुट आ गया, हाँ हो गया, नहीं, ये आउटपुट किसी सेट के अंदर दिखना चाहिए। अगर हम एप्पल डालते हैं तो एप्पल जूस आया। अब क्या एप्पल जूस इस सेट में दिख रहा है? हाँ दिख रहा है। क्या ऑरेंज जूस डाला मैंने, ऑरेंज जूस इस सेट में दिख रहा है? हाँ दिख रहा है। क्या एक्स फ्रूट डाला उसका जूस दिख रहा है? हाँ दिख रहा है, एक्स का जूस भी। वाई डाला उसका जूस दिख रहा है? दिख रहा है। तो सभी जो भी हम डाल रहे हैं सबका जूस यहाँ दिख रहा है। मान लेते हैं ये हमारे पास फिलहाल पांच ही फ्रूट है, तो पांच फ्रूट डाला तो पांचों का जूस निकल गया। चेंज कर लेता हूँ कलर। एप्पल जूस मुझे मिल रहा है, ऑरेंज जूस मुझे मिल रहा है, पाइनएप्पल जूस मिल रहा है, ग्रेप फ्रूट का जूस मुझे मिल रहा है और ग्रेप्स का जूस मुझे मिल रहा है। तीन और दो पाँच हो गया पाँच। तो मतलब अब इसको ज़रा मैं कनेक्ट कर देता हूँ एरो से। Apple juice, orange juice, pineapple juice, grapefruit juice and grapes का जूस मिला, ठीक है। अब देखिए ये जो सेट आप देख रहे हैं, ये पूरा का पूरा सेट फिलहाल आप देखिए apple, orange, pineapple, grapefruit and grapes, ये सब के सब domain ऑफ द फंक्शन कहलाएंगे, मशीन का domain कहलाएगा ये, मतलब जो जो चीज़ रखी जा सकती है। ओके, अब हम क्या करते हैं ना, एक और भी चीज़ यहाँ पे ले लेते हैं, मान लेते हैं कि गोभी ले लेते हैं, गोभी। तो गोभी यहाँ रखेंगे तो गोभी का जूस मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। लेकिन एक और बात आती है, मिलेगा कि नहीं मिलेगा इसका सवाल तो बाद में आता है। सबसे पहला सवाल तो यहाँ पे आके खड़ा हो जाएगा, ये आपने किस चीज़ का सेट बनाया है? फ्रूट का सेट बनाया है ना, तो इसमें गोभी कैसे आएगा? मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि गोभी को फ्रूट हम नहीं मान रहे हैं, गोभी कैसे आएगा? तो गोभी तो आएगा ही नहीं, वहाँ पे आना ही नहीं चाहिए। लेकिन अगर आप जबरदस्ती रखेंगे तो फिर उसका आंसर भी उसी टाइप का होगा। तो अगर आप गोभी रखेंगे तो इसका जूस तो बन के आएगा नहीं बाहर। तो अगर आपने यहाँ पे वेजिटेबल में रख दिया कॉलीफ्लावर, कॉलीफ्लावर, अब हम देखने की कोशिश करेंगे यार इसका जूस दिख रहा है, कैसे दिखेगा इसका जूस? इस मशीन का काम ही नहीं है कॉलीफ्लावर का जूस बाहर निकाल के देना, फिर भी आप कॉलीफ्लावर जबरदस्ती रखने की कोशिश कर, तो क्या करेगा मशीन खराब। आप बोलेंगे कॉलीफ्लावर से थोड़ी ना मशीन खराब हो, ठीक है, बिल्कुल सही बात है, नहीं खराब हो। चलिए अब हम दूसरा चीज़ ले लेते हैं, हम एक प-, यहाँ पे पत्थर ले लेते हैं। आप कहिए पत्थर क्यों रखे सर हम? तो भाई आप कॉलीफ्लावर भी तो रख ही रहे, रहे हैं आउट ऑफ द बॉक्स जाके। आउट ऑफ द बॉक्स जाने का मतलब आ, आ, बोला गया फ्रूट का आपको सेट लेना है, फ्रूट का पूरा का पूरा आ, एक ऐसा रूम है जिसमें फ्रूट है, आप ज़बरदस्ती उसके अंदर कॉलीफ्लावर भी डाल के चेक करना चाहते हो। तो जब आप कॉलीफ्लावर रख सकते हैं जो कि फ्रूट के, के रूम में, तो मैं पत्थर क्यों नहीं रख सकता? आप भी तो out of the box, out of the way जा करके रख रहे हैं ना, मैं भी आउट ऑफ द वे जाकर रख रहा हूँ, तो मैं पत्थर रख देता हूँ। पत्थर रख दूंगा तो अब जब इस मशीन के अंदर जाएगा पत्थर तो क्या हो जाएगा, मशीन तो बहुत बढ़िया काम करेगा, एकदम पाउडर बना के आपको दे देगा, सीमेंट वगैरह टाइप का, है ना। और ट्राई कर लीजिएगा घर पे, आपको समझ में आ जाएगा। जो विश्वास है कि आप नहीं करेंगे और करेंगे तो घर में अच्छे से आपकी कुटाई होगी, बढ़िया से दम भर के होगी। और वहाँ से बच जाइएगा तो फिर दुकानदार को जो कहना है वो तो कह ही देगा। तो इफेक्टिवली आप भी, मैं जानता हूँ इतने सेंसिबल हैं आप लोग कि आप लोग तो ऐसा करेंगे नहीं, तो वो आप रखिएगा ही नहीं। तो इसीलिए कॉलीफ्लावर इसका domain ही नहीं है। और अगर, अगर फिर भी मान लेते हैं, एक केस ले लेते हैं कि कोई ऐसी चीज़ रखी जाए जो फ्रूट ही है, और फ्रूट रखा तो जो जूस आया वो इस रूम में नहीं दिखाई देता, इस रूम में नहीं दिखाई देता। मान लेते हैं वो फ्रूट कैपिटल एफ है और उसको मैंने यहाँ पे रखा, मशीन में रखा, और उसका जूस इस रूम में नहीं दिखाई दिया, फॉर सम रीजन मिसिंग है, इस रूम में नहीं दिख रहा। एक तो देखिए यहाँ गलती क्या होती है, जो अभी मैं पीछे आपको मार्क कर रहा था कि अक्सर गलती होती है कि बच्चे सोचता है कि जो डालेंगे उसका इमेज निकल जाएगा या उसका आउटपुट निकल जाएगा, रेंज नहीं बन जाएगा वो। ऐसा नहीं है। अगर मान लीजिए कि आप एफ डालते हैं और उसका बन ही जाएगा, तब तो कोई भी चीज़ मतलब फ़ंक्शन नहीं के कैटेगरी में फॉल ही नहीं करेगा। फिर तो आप कुछ भी रखेंगे, सबका, सब के सब domain माना जाएगा, जो कि गलत है। गलत है, ऐसा नहीं है। बहुत सारे ऐसी मशीनें हैं जिसको कि हम उस काम के लिए नहीं गिन सकते हैं, जिस काम की बात मतलब उस समय की जाएगी, के लिए नहीं गिन सकते। जैसे छोड़िए, इसको देखते हैं कि कैपिटल अगर एफ़ मैं यहाँ पे डालूँगा तो कैपिटल एफ़ अगर डालूं तो उसका जूस नहीं निकला, या निकला भी तो वो इस सेट के अंदर नहीं दिखाई देता। तो नहीं दिखाई दे रहा है तो आप कहेंगे कि ये मशीन जो है दरअसल इनवैलिड मशीन है। क्यों? क्योंकि जब इसका काम है जूस बना के देना और ये फल ही है, कुछ और नहीं है, और इसको डाल रहा हूँ तो इस तो जूस नहीं दे रहा है, इसका मशीन कुछ गड़बड़ है ये। आप खुद सोचिए, अगर आपके घर में ऐसी जूसर हो और उसमें अगर मैं कुछ जो भी जूस निकालने का कोई भी जैसा हो सकता है, जो जो इंस्ट्रक्शन हो कि भाई आप फ्रूट डाल सकते हैं, तो मान लो मैं फ्रूट ही डाल रहा हूँ और उसका जूस नहीं निकल रहा है, तो आप ज़रूर कस्टमर केयर को फ़ोन करिए या तो इग्नोर कर दीजिएगा, अगली बार से वो फ्रूट नहीं डालिएगा। लेकिन Maths में ऐसा नहीं होगा, Maths में ये कहा जाएगा कि ये मशीन काम नहीं कर रहा है। एक जो फ्रूट है, जो कि कायदे से फ्रूट है और उसको डाल रहा हूँ और वो जूस नहीं दे रहा है मुझे, तो नहीं दे रहा है तो ये क्यों नहीं दे रहा है भाई? तो मतलब मशीन में कुछ तो गड़बड़ी है ना, इसीलिए हम उसको कहेंगे कि भाई ये मशीन जो है गड़बड़ है। तो इसका दूसरा, दूसरी भाषा में कहा जाए कि domain का अगर एक भी एलिमेंट, एक भी मेंबर ऐसा हो जिसको डालने के बाद मशीन जो रिजल्ट दे रहा है वो रिजल्ट दूसरे सेट में ना दिखे। रिपीट कर रहा हूं मैं, अगर मशीन में ऐसा हो कि मैं जो डालूं और वो डालने के बाद मशीन जो भी दे रहा है, जो भी दे रहा है, मान लो एफ डाला तो एफ का जूस निकलना चाहिए, निक, निकलेगा, और वो एफ का जूस इस वाले में नहीं दिखाई दे रहा है मुझे, दूसरे वाले सेट में नहीं दिखाई दे रहा है, तो हम कहेंगे कि ये मशीन जो है गड़बड़ है। या ऐसा भी हो सकता है कि अगर हमने एफ डाला तो उसका जूस ही नहीं निकला, तो इसमें दिखेगा कहाँ? अब जूस ही नहीं निकला तो आप गेस करेंगे ना भाई इसका जूस कैसा होगा, क्या लिखेंगे, तो वो तो आपको इसके अंदर दिखेगा नहीं, जूस ही नहीं निकला तो उस केस में भी मशीन को गड़बड़ माना जाएगा। तो मशीन गड़बड़ कब मानी जाएगी? जब domain का एक भी एलिमेंट ऐसा हो, एक भी एलिमेंट ऐसा हो, एक भी, जिसको डालने के बाद मशीन रिजल्ट जो दे रहा है वो रिजल्ट हमें सेट बी के अंदर नहीं दिखाई दे रहा है या रिजल्ट ही नहीं दे रहा है। दोनों ही सिचुएशन में हम कहेंगे कि ये जो domain, ये जो मशीन है, ये फंक्शन इनवैलिड फंक्शन या इस फंक्शन का ये domain नहीं हो सकता, आपको domain चेंज करना पड़ेगा। मतलब एक दूसरा सेट ऑफ रूम में जाके झांकिए कि इसके सामान को हम रख सकते हैं कि नहीं रख सकते।
ओवरऑल उस समय वो मशीन इनवैलिड ही माना जाएगा। मुझे उम्मीद है कि ये बात आप समझ गए होंगे। इसके बाद इस टॉपिक पे और भी डिस्कशन मैं करूँगा नेक्स्ट वीडियो में। ये मैंने सिर्फ और सिर्फ आपको domain के बारे में बताया कि domain हम कैसे देखते हैं। अभी domain के ऊपर और भी किस्से हैं, किस्से इन the sense कि और भी चीज़ों को मुझे समझाना है, तब आप domain को ढंग से समझ पाएंगे। तब तक के लिए बाय बाय। इस वीडियो को ज़रूर देखें, रिलेशंस के वीडियो को ज़रूर देखें, इन चीज़ों को समझ के रखेंगे तभी आप बिल्ड कर पाएंगे सवालों के तरफ, सवालों के ऊपर आप ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से कर पाएंगे, उनके, उनके क्वेश्चंस को ज़्यादा अच्छे से कर पाएंगे। तब तक के लिए bye bye and thank you.